आज के Blouse Cutting Lecture में हम Sabyasachi blouse cutting master point के बारे में समझेंगे। यहाँ पर ड्राफ्ट किया है उसका थियरी भी यहाँ पर लिखा है, तो पहले हम थियरी समझ लेते हैं। बेसिक फ्रंट पार्ट कटिंग होने के बाद आर्मल टक्स का प्रोसेस करना है Blouse Cutting Lecture 22 अनुसार, और जितना डीप नेक बनाना हो वैसे प्रोसेस करना है Blouse Cutting Lecture 23, 24 और 25 अनुसार। भारत के मशहूर डिजाइनर Sabyasachi मुखर्जी ने इस ब्लाउज को डिजाइन किया है, इसलिए इस प्रकार का शेप को उनके नाम के साथ जोड़कर Sabyasachi ब्लाउज कहते हैं। इस ब्लाउज के फ्रंट पार्ट में मेन चेस्ट तक या उससे ज़्यादा डीप नेक बनाना होता है, इसलिए इसको प्लंज ब्लाउज भी कहते हैं। जैसे कि प्रिंसेस या फोर टक्स या किसी भी प्रकार का वेस्टर्न ब्लाउज में इस तरह का डीप नेक बनाना हो तो उसे प्लंज नेक कहते हैं। इस ब्लाउज में आर्मल की तरफ से शुरू करके एपेक्स पॉइंट से नीचे की तरफ क्रॉस शेप बनाना होता है, इसलिए फोल्ड पार्ट तरफ का आधा इंच का टक्स को मेन चेस्ट की लाइन से आधा इंच नीचे की तरफ बनाना होता है। यह टक्स का अंतर के बारे में प्रिंसेस ब्लाउज कटिंग लेक्चर में समझाया हुआ है। ये फोल्ड पार्ट तरफ का टक्स का अंतर और उसका चौड़ाई कितना होना चाहिए इसके बारे में ये princess cut blouse cutting master point theory page में समझाया हुआ है। यहाँ पर पूरा डिटेल है। प्रिंसेस कटिंग लेक्चर में इसके बारे में और भी डिटेल में समझाया हुआ है, उसमें आपको समझना है। ब्लाउज के साइड पार्ट से आर्मोल की सिलाई पर, ये साइड पार्ट से आर्मोल की सिलाई पर डेढ़ इंच का अंतर पर बेल्ट पार्ट का शेप करके सर्कल को टच करते हुए सीधा लाइन करें और सर्कल से नीचे की तरफ आर्म कर्व स्केल से गोलाई शेप का मार्क करें, जैसे ड्राफ्टिंग में ड्रॉ किया हुआ है। बेल्ट पार्ट की तरफ दोनों सीधा मार्क से 0.25 इंच का अंतर का मार्क तक गोलाई शेप का मार्क करें, जैसे ड्राफ्टिंग में ड्रॉ किया हुआ है। अब बेल्ट पार्ट का 0.25 इंच मार्क से आधा इंच का टक्स को ज्वाइंट करते हुए आर्म कर्व स्केल से ये गोलाई शेप का मार्क करें, जैसे ड्राफ्टिंग में ड्रॉ किया हुआ है। इस तरह बेल्ट का परफेक्ट शेप बनता है। अब बेल्ट पार्ट का डेढ़ इंच का माप से अंदर की तरफ आर्मोल की सिलाई पर एक इंच अंतर का मार्क करें और यहीं से एपेक्स पॉइंट तक सीधा मार्क करें। अब इस सीधी लाइन पर स्पेशल टक्स बनाए। स्पेशल टक्स की चौड़ाई के बारे में प्रिंसेस ब्लाउज कटिंग लेक्चर में समझाया हुआ है। आर्मोल की सिलाई से सर्कल तक और सर्कल से एपेक्स पॉइंट की तरफ एक इंच का अंतर तक टक्स का शेप का मार्क करें, जैसे ड्राफ्टिंग में ड्रॉ किया हुआ है। अब एपेक्स पॉइंट से आधा इंच का टक्स पॉइंट को ज्वाइंट करते हुए सीधा मार्क करें और थोड़ा सा गोलाई शेप का मार्क करें। एपेक्स पॉइंट से अंडरबस्ट लंबाई तक सीधा मार्क करें। यह सीधा वी टक्स बनता है। पेपर में यह कटिंग मार्क बनता है। अब दोनों सीधा टक्स को माप कर चेक करें कि इसका माप एक समान है या नहीं। अगर कम ज़्यादा नाप हो तो एक जैसा माप का मार्क करें। अंडरबस्ट लंबाई का मार्क के अनुसार यह चेक करना होता है।
जॉइंट करें। इस तरह यहाँ Sabyasachi शेप का बेल्ट पार्ट बनता है। अब आधा इंच का टक्स और स्पेशल टक्स को निकाल कर कटिंग करें ताकि ऊपर और नीचे का पार्ट अलग हो जाए। ये ऊपर वाला पार्ट है और ये नीचे वाला पार्ट है, ये दोनों अलग हो जाएगा। ऊपर वाला पार्ट में एपेक्स पॉइंट की तरफ पॉइंट निकल रहा हो तो थोड़ा सा गोलाई शेप का मार्क करके कटिंग करें। अब नीचे वाला पार्ट का दोनों सीधा टक्स को जॉइंट करें। इसमें भी एपेक्स पॉइंट की तरफ पॉइंट निकल रहा हो तो थोड़ा सा गोलाई शेप का मार्क करके कटिंग करें। इस तरह Sabyasachi ब्लाउज का फाइनल कटिंग हो जाता है। Sabyasachi ब्लाउज अलग अलग शेप में भी कटिंग होता है, इसके बारे में अलग से drafting के साथ समझेंगे। जैसे कि ये डिजाइन वन है तो इसमें यहाँ आर्मल की तरफ से ये ऊपर और नीचे वाला पार्ट कटिंग होता है और दूसरा डिजाइन में यहाँ साइड पार्ट से ये दो पार्ट अलग अलग होता है। बाकी बेल्ट पार्ट दोनों ब्लाउज में सेम ही होता है। आप किसी भी तरह का डिजाइन खुद से भी बना सकते हैं। Sabyasachi ब्लाउज का कटिंग वेस्टर्न लुक जैसा होता है, इसलिए इसमें अच्छे फिनिशिंग के लिए बाजू की केप हाइट ज़्यादा बनानी होती है। बाजू की regular cap height ready upper chest का दस भाग करके बनाई जाती है। बाजू का drafting पेज में देखें, जैसे यहाँ पर रेडी अपर चेस्ट का दस भाग करके बाजू की केप हाइट साढ़े तीन और एक पॉइंट बना है। ये Sabyasachi ब्लाउज या किसी वेस्टर्न ब्लाउज में बाजू की केप हाइट बनाना हो तो इसका आठ भाग करना है, पैंतीस पॉइंट पचास डिवाइड एट करना है तो इसका आंसर आता है फोर पॉइंट फोर्टी थ्री यानी सवा चार इंच और एक पॉइंट। यहाँ तक बाजू की केप हाइट बनती है। रेगुलर केप हाइट बनाने पर हाथ का मूवमेंट ऊपर की तरफ आसानी से होता है और आठ भाग करके केप हाइट बनाने पर हाथ का मूवमेंट ऊपर की तरफ कम होता है। अगर आप आठ भाग करके केप हाइट बनाना चाहते हैं तो कस्टमर को इसका मूवमेंट के बारे में समझाकर बनाए, क्योंकि कुछ कस्टमर हाथ का मूवमेंट आसानी से ऊपर की तरफ हो ऐसा फिटिंग चाहते हैं। लेकिन मॉडलिंग ब्लाउज में बाजू की केप हाइट कोट शेरवानी की तरह ज़्यादा हो ऐसे बनाई जाती है और इसमें फिटिंग के साथ फिनिशिंग भी अच्छा आता है। बाजू की केप हाइट के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसमें समझें। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में ऐड करेंगे, आप उसमें क्लिक करके ज़रूर से वॉच करें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए। इस तरह के ब्लाउज में मेन कपड़े पर कपड़े वाला फिजिंग लगाना होता है ताकि अच्छा फिनिशिंग आ सके। जैसे वेस्टर्न ब्लाउज रहता है, जितना शॉर्ट ब्लाउज रहता है, डीप रहता है, तो वो ब्लाउज में हमें फिजिंग लगाना होता है ताकि उसमें अच्छा फिनिशिंग आ सके। इस तरह का डीप प्लंज नेक में बॉडी टेप लगानी पड़ सकती है, क्योंकि ज़्यादा डीप नेक बनाने पर बॉडी पर कपड़े का सपोर्ट कम होने से गला ढीला रहने की संभावना रहती है। बॉडी टेप यानी इस तरह का पट्टी आता है जो ट्रांसपेरेंट पट्टी होता है, दोनों तरफ से इसमें गम होता है। इस तरह का इसमें ट्रांसपेरेंट पट्टी आता है।
ये स्किन के साथ अटैच करना होता है, फिर जो भी कपड़ा हो वो उसके साथ अटैच करना होता है ताकि कपड़ा यहाँ से खिसके नहीं। ये इस तरह से चिपकता है। अगर आपने डीप नेक ब्लाउज बनाया, चाहे फ्रंट पार्ट में चाहे बैक पार्ट में शोल्डर गिर रहा है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसको टेम्पररी उसका सॉल्यूशन के लिए इस तरह का पट्टी का इस्तेमाल करें। ऊपर के हर पॉइंट प्रैक्टिकल समझना जरूरी है। अब हम deep neck blouse cutting master point front part number तीन के अनुसार गले का प्रोसेस करेंगे और उसके बाद Blouse Cutting Lecture बाईस के अनुसार आर्मोल टक्स का प्रोसेस करेंगे और उसके बाद हमें ये drafting के अनुसार Sabyasachi ब्लाउज का शेप बनाना है। पहले यहाँ पर चौरस शेप का मार्क करना है। फिर जितना शोल्डर रेडी चाहिए उसके अनुसार मार्क करें। यहाँ पर हम दो इंच शोल्डर रेडी रखेंगे। गले की तरफ 0.25 एंड 1 पॉइंट का टक्स लगाना है और एपेक्स पॉइंट आधा इंच नीचे की तरफ करना है। मेन चेस्ट का लाइन यहाँ से बनेगा। अब अंडरबस्ट राउंड का सर्कल का नाप यहाँ से करना है। अब यहाँ पर अंडरबस्ट लंबाई का सीधा टक्स करना है। अब मेन चेस्ट की लाइन से फोल्ड पार्ट तरफ का टक्स आधा इंच नीचे की तरफ करना है। इसका अंतर 1.25 एंड 1 पॉइंट है, तो यहाँ से आधा इंच नीचे करना है। अब आधा इंच टक्स का चौड़ाई करना है। अब Sabyasachi का शेप यहाँ से बनाना होता है, ये टक्स के साथ ये रेडी होता है। तो यहाँ पर ये जो रेडी लाइन आएगी वहाँ से ये गले का शेप का मार्क करना है। अब यहाँ पर गले से एपेक्स पॉइंट तरफ का ये टक्स का मार्क करना है। सर्कल पूरा होता है वहाँ पर आधा इंच टक्स की चौड़ाई बनानी होती है। अब इतना मार्क होने के बाद हमें पहले आर्मोल टक्स का प्रोसेस करना है। यहाँ पर हमें सीधा वी टक्स की आवश्यकता होती है, इसलिए गोलाई वाला शेप यहाँ पर नहीं करना है।
अब फ्रंट पार्ट नंबर तीन के अनुसार एक्रोस का मेजर 0.25 एंड 1 पॉइंट कम कर सकते हैं। फ्रंट आर्म राउंड का नाप 7.75 एंड 1 पॉइंट है। जितना नाप बढ़ता है उतना नाप यहाँ पर से रिमूव करना होता है। अब यहाँ से एक कच्चा कटिंग करें। अब यहाँ से गले का फाइनल शेप का मार्क करना है। ऊपर की तरफ से शोल्डर का जितना नाप है ढाई और एक पॉइंट, उतना ही नाप का मार्क यहाँ पर करें। अब यहाँ से गले का शेप का ड्रॉ करें जैसे आपको चाहिए। ये रेडी गले का शेप है जो सिलाई होने के बाद रेडी बनेगा। अब यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि इस तरह से डीप गला कटिंग करने पर सर्कल कटिंग हो रहा है, इसका मतलब कि अगर आप कप्स लगाएंगे तो वो भी बाहर की तरफ दिखेगा और कस्टमर का मेन बस्ट पार्ट भी यहाँ से दिखेगा। तो इसलिए कस्टमर की रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पर गले का ब्रॉड और डीप बनाना पड़ता है, क्योंकि कोई कस्टमर ज़्यादा ब्रॉड नहीं पहनेंगे जिसमें उसका बस्ट पार्ट दिख रहा हो। तो यहाँ से गले का शेप आप ऊपर की तरफ से कर सकते हैं। जैसे ऊपर की तरफ चाहिए तो यहाँ से शेप ऊपर की तरफ से करें। आपको और भी ऊपर से गला चाहिए तो यहाँ से गले का इस तरह का शेप देकर बना सकते हैं। ये रेडी नेक बनेगा। अब कटिंग करने के लिए अलग से मार्किंग करना है। यहाँ पर कोना निकल रहा हो तो आप थोड़ा सा यहाँ से कटिंग करें। अगर आपको और भी यहाँ से गहरा शेप चाहिए तो उस हिसाब से कटिंग करें। इससे भी गहरा चाहिए तो यहाँ नीचे से कटिंग करें। जितना नीचे की तरफ से कटिंग करेंगे उतना ही यहाँ से सर्कल कटता जाएगा। कस्टमर ज़्यादा डीप नेक पहनना चाहता है तो उसके अनुसार ही हमें बनाना होता है। यहाँ पर हम डीप कटिंग करके समझते हैं। इस सर्कल को टच करते हुए पहले सीधा मार्क करना है।
जैसे drafting में ड्रॉ किया है, यहाँ से अंदर की तरफ और यहाँ से बाहर की तरफ 0.25 इंच का मार्क करना है। अब यहाँ पर आर्मोल की सिलाई का मार्क कर देते हैं। 0.25 एंड 1 पॉइंट सिलाई का मार्क बनेगा। अब यहाँ से डेढ़ इंच का अंतर पर एक मार्क करना है और यहीं से ये सर्कल को टच करते हुए इसे सीधा मार्क करना है। अब उसके बाद यहाँ से ये 0.25 इंच वाला मार्क के साथ मिलाकर गोलाई शेप का मार्क करें। इस तरह जैसा drafting में ड्रॉ किया है वैसा लुक दिखेगा। अब यहाँ अंदर की तरफ से भी ये टक्स का पॉइंट के साथ मिलाकर यहाँ से मार्क करना है। थोड़ा सा और नीचे की तरफ गोलाई करना है, जैसे यहाँ पर drafting में ड्रॉ किया है। अब ये डेढ़ इंच वाला मार्क से एक इंच बाहर की तरफ एक मार्क करना है और यहीं से एपेक्स पॉइंट तक सीधा मार्क करना है। अब यहाँ पर हमें स्पेशल टक्स बनाना है। टोटल 0.25 इंच का टक्स का विथ है और एपेक्स पॉइंट से एक इंच ऊपर की तरफ एक मार्क करना है, जैसे यहाँ पर समझाया है। अब यहाँ से ये मार्क के साथ मिलाते हुए टक्स का शेप का मार्क करें। अब एपेक्स पॉइंट से ये फोल्ड पार्ट की तरफ का टक्स वाला पॉइंट के साथ मिलाकर एक सीधा मार्क करना है। जैसे यहाँ समझाया, थोड़ा सा गोलाई शेप का मार्क करना है यहाँ पर जो कॉर्नर बनता है। तो अब जैसे drafting में ड्रॉ किया है उस तरह से यहाँ पर मार्क हो चुका है। अब हमें कटिंग करना शुरू करना है। पहले यहाँ से बेल पार्ट का कटिंग करेंगे। अब यहाँ की तरफ ये बेल पार्ट को ज्वाइंट करना है। अब यहाँ से अगर आपको कुछ शेप में चेंजेस करना हो तो इस टाइम पे कर सकते हैं। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर कितना गोलाई हो रहा है। यहाँ पर हम थोड़ा सा बाहर की तरफ गोलाई करेंगे। अब इस तरह यहाँ से बेल पार्ट को कटिंग करना है। किसी भी तरह का बेल पार्ट कटिंग करना हो तब इसी प्रकार से पहले जॉइंट करें और उसके बाद ही शेप का मार्क करके कटिंग करें, ताकि आपको समझने में बहुत आसान रहे, बाद में इसको कुछ भी चेंजेस करने की ज़रूरत ना रहे। अब यहाँ से कटिंग करते हुए ऊपर की तरफ से कटिंग करना है। अब इसको जॉइंट कर देना है।
अब जैसा थियरी में समझाया कि ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट में एपेक्स पॉइंट की तरफ पॉइंट निकल रहा हो तो थोड़ा सा गोलाई शेप का मार्क करके कटिंग करना है। इस तरह आपको चेक कर लेना है, यहाँ पर गोलाई होना चाहिए। जैसे यहाँ पॉइंट निकलता है तो यहाँ की तरफ भी अंदर की तरफ ये कोना होता है, तो यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा गोल शेप करके इसको सेट करना होता है और उसके बाद मार्जिन का मार्क अलग से करके कटिंग करना होता है। इस तरह यहाँ पर Sabyasachi ब्लाउज़ का पार्ट कटिंग हो जाता है। अब कपड़े पर कटिंग करके इसको समझते हैं। अब ये ऊपर वाले पार्ट को ये एक्रोस मेजर है, ये जैसे सीधा रहे वैसे ही यहाँ पर ये पेपर को रखना है। यहाँ 0.25 एंड 1 पॉइंट का मार्जिन का मार्क करके कटिंग करना है। गले का दबाव इसी के अंदर आ गया है, तो इस तरह से यहाँ पर ये पॉइंट बन जाएगा। ये एपेक्स पॉइंट का टक्स है, यहाँ पर एपेक्स पॉइंट की तरफ एक कट करना है। इसमें भी ये मेन चेस्ट की लाइन ये सीधा रहे उस तरह से पेपर रखकर कटिंग करना है। यहाँ पर हमें एक अच्छा शेप करके मार्किंग करना है। एपेक्स पॉइंट की तरफ एक मार्क करें और यहाँ पर भी ये मार्क करना है। अब हमें नीचे की तरफ और यहाँ ऊपर की तरफ मार्जिन रखना है। 0.25 एंड 1 पॉइंट का मार्जिन रखकर मार्क करें। यहाँ पर फोल्ड पार्ट रखना है, यहाँ पर एक मार्क करना है। यहाँ पर मार्क करना हो तब आप पेंसिल का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ नीचे की तरफ थोड़ा सीधा मार्क करें। यहाँ ऊपर की तरफ हमें 0.25 एंड 1 पॉइंट का मार्जिन का मार्क करके कटिंग करना है।
यहाँ पर गोलाई शेप पर ट्रेसिंग व्हील से मार्क करना होता है ताकि सिलाई करते वक्त एक ही जैसा फिनिशिंग आए। यहाँ का कट और यहाँ का कट ये दोनों मिलना बहुत ज़रूरी है, ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए। इस तरह यहाँ Sabyasachi ब्लाउज कटिंग हो जाता है। Sabyasachi डिजाइन टू में ये पार्ट यहाँ से कटिंग करना होता है, इसमें क्रॉस टक्स लगाकर बाद में यहाँ पर शेप देना होता है। अब हम हर कटिंग को एक्सप्लेन लेक्चर से समझेंगे। आज का ही आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।